नमस्कार दोस्तों, मैं रहीम स्वागत करता हूं आपका Majestichome यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों ले आया हूं आपके लिए 4 bhk का फ्लैट, इंडिपेंडेंट फ्लैट है, टू साइड ओपन है और Gated society है। बहुत अच्छी लोकेशन में ये फ्लैट मैं आपके लिए लेकर आया हूं, जो कि रहेगा 4 bhk, 150 गज का है। बहुत अच्छा फ्लैट है गाइस, बहुत अच्छा लग्जीरियस फ्लैट लेकर आया हूं इस बारी और इंडिपेंडेंट यूनिट है। DwarkaMor से वॉकिंग डिस्टेंस पे आपकी फ्लैट रहने वाला है। बहुत अच्छा फ्लैट है, वीडियो पूरी एंड तक जरूर देखना। आइए देखते हैं इसका ओवरव्यू। तो दोस्तों यहाँ से कर चुका हूं आप अपने 4 bhk independent flat के अंदर, जो कि रहने वाला है 4 bhk 150 गज के अंदर, जिसके अंदर आपको मिल जाते हैं 4 टॉयलेट बाथरूम और वेंटिलेटेड सारे बेडरूम रहने वाले हैं। 2 आपके फ्रंट बालकनी में हैं और 2 बेडरूम आपके बैक बालकनी में रहने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बात कर लूं इसके लिविंग एरिया की, तो आप देख सकते हो कितना अच्छा स्पेसियस लग्जीरियस ये आपका लिविंग रूम रहने वाला है, जिसके साथ आपको इस तरीके की सिटिंग मिलने वाली है। आपके जो सोफा सीटर रहने वाले हैं अराउंड 12 टू 15 सीटर आपको सोफा प्लेसमेंट यहाँ पे मिलने वाली है गाइस। और 2 आपको यहाँ पे सेंटर टेबल दी जाती है, जिसके अंदर ग्लास का भी प्रोविजन दे रखा है और 2 यहाँ पे आपको पफी मिल जाते हैं सिटिंग के लिए। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे आपको सिटिंग देखने को मिलती है। आप देख सकते हो कितना अच्छा यहाँ पे आपको सोफा दिया जा रहा है। और साथ ही साथ ये जो कुशनिंग दे रखी है काफ़ी कलर में, डिज़ाइन में यहाँ पे कलर कुशनिंग के यहाँ पे पिलो दे रखे हैं आपको ये आपके सोफे के साथ। और अगर मैं बात करूँ पीछे वॉल की, तो जो हमने बैक वॉल डिज़ाइन कर रखी है गाइस बहुत अच्छी हमने पीओपी से डिज़ाइन कर रखी है इस वॉल पे और लाइट ग्रे कलर का यहाँ पे हमने पेंट यूज़ किया है। साथ ही साथ यहाँ पे जो आपको पेंटिंग देखने को मिलती है, इसकी लिविंग रूम की गेटअप को और ज़्यादा इन्हांस करती है। ब्लैक और गोल्डन फिनिश में यहाँ पे हमने पेंटिंग का प्रोविजन यूज़ किया गया है। साथ ही साथ अगर मैं ऊपर सीलिंग की बात करूँ तो बहुत अच्छी लग्जीरियस इसमें आपको सीलिंग मिल जाती है, जिसमें कि आपको 2 कंपनी के फैन मिल जाते हैं, साथ ही साथ लग्जीरियस शैंडियर मिल जाता है। तो अब बात कर लेते हैं एक पार्टीशन की, जो आपके लिविंग रूम में पार्टीशन रहने वाला है। तो ये पार्टीशन में भी हमने काफ़ी अच्छी इसमें यहाँ पे कटिंग शीट दे रखी है, ग्लास का प्रोविजन दे रखा है, कॉपर ग्लास का यूज़ कर रखा है। यहाँ पे भी आपको 2 टॉप मिल जाते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे भी कुछ सामान रख सकते हो। ये आपको एक आ, मिल जाता है, एक आपको एंटीक मिल जाता है। साथ ही साथ अब बात करूँ इसके एलईडी पैनल की, तो गाइज ये रहने वाला है आपका फुल्ली स्पेसियस एलईडी पैनल, जिसके अंदर आप 50 टू 70 इंचज़ की एलईडी लगा सकते हो।
तो व्हाइट माइका मिल जाती है आपको ऊपर और नीचे आपको मिल जाती है ग्रे माइका। साथ ही साथ नीचे स्टोरेज का भी प्रोविजन गाइस मिल जाता है। तीन इसमें आपको ड्रॉर्स मिल जाती हैं, काफ़ी अच्छी स्पेशियस डोर रहने वाली हैं और हैंडल जो दे रखे हैं वो भी अच्छी क्वालिटी के इसमें यूज़ कर रखे हैं। चैनल भी काफ़ी अच्छा इसमें देखने को मिलेगा और स्विच बोर्ड वगैरह सारे एंकर के रहने वाले हैं। सारी वायरिंग जो रहने वाली है इस फ्लैट के अंदर एंकर की रहने वाली है। तो चलिए अब चलते हैं इस फ्लैट के डाइनिंग एरिया की तरफ, जो कि बहुत अच्छा इसमें डाइनिंग स्पेस आपको सेपरेट डाइनिंग स्पेस इसमें आपको मिल जाता है। ये देख सकते हो आप, सभी लोगों की डिमांड होती है कि गाइस डाइनिंग स्पेस के साथ कोई फ्लैट लेकर आइए, तो मैं वही फ्लैट लेकर आया हूँ। डाइनिंग स्पेस के साथ ये फ्लैट है जिसमें आप अराउंड एट टू ट्वेल्व सीटर आप डाइनिंग एरिया आप बना सकते हो। यहाँ पे ये आपको देख सकते हो वॉलपेपर कितना प्यारा दिया गया है। यहाँ पे एक लैम्प का प्रोविजन दे रखा है और यहाँ पे ये आपको क्रॉकरी यूनिट के लिए स्पेस दे रखा है, जिसके अंदर ये प्रोफाइल डोर हमने इसमें यूज कर रखे हैं। और आप देख सकते हो ग्लास पार्टीशन दे रखा है, यहाँ पे फ्लावर पॉट आप लगा सकते हो। सेम ऐसे ही यहाँ पे भी आपको दिया जाता है और बीच में ओपन स्पेस रहने वाला है। आप कुछ भी भगवान की मूर्ति या कोई फ्लावर पॉट, कोई पेंटिंग वगैरह आप रखना चाहते हो वो भी यहाँ रख सकते हो। बहुत अच्छा स्पेस आपको यहाँ क्रॉकरी यूनिट में मिल जाता है। नीचे आपको ये वुडन के डोर्स दिए जाते हैं, तो ये भी काफ़ी स्पेशियस रहने वाले हैं। दोनों तरफ गाइस इसमें माइका मिलने वाली है आपको। एक तरफ बीच में आपको ग्रे कॉम्बिनेशन दिया गया, एक तरफ व्हाइट कॉम्बिनेशन। तो बहुत अच्छी लुक के साथ ये क्रॉकरी यूनिट है। तो अब मैं इसकी जो डाइनिंग एरिया है इसकी भी आप सीलिंग देख लीजिए, बहुत प्यारी सीलिंग के साथ यहाँ पे एक लग्जीरियस शैंडलियर दिया जाता है जो कि राउंड शेप में है, कॉपर फिनिश में है जो आपका शैंडलियर रहने वाला है, जिसकी गेटअप बहुत ज़्यादा इन्हांस करती है आपके डाइनिंग एरिया को। और अब बात कर लेते हैं इसकी किचन की। तो ठीक सामने हमारे डाइनिंग एरिया की किचन रहने वाली है, जो आपकी यू शेप में किचन रहने वाली है। स्पेशियस किचन रहने वाली गाइस। टॉप जो रहने वाला है वो ग्रेनाइट टॉप वाइट रहने वाला है। माइका वगैरह की थीम जो रहने वाली है बिल्कुल वाइट रहने वाली है, जो आपकी किचन में बिल्कुल लाइट और रोशनी रह सके। चैनल्स वगैरह जो रहेंगे, ड्रोर्स रहेंगे नीचे की, वो आपकी नीचे ग्रे कलर में रहेगी और सॉफ्ट टच आपके सारे ये चैनल्स रहेंगे, देख सकते हो आप गाइस। जो ये हैंडल्स की अगर मैं बात करूं तो रोज गोल्ड हैंडल यहाँ पे यूज कर रखा है हमने। ब्रांडेड सारे हैंडल्स रहने वाले हैं और चैनल सारी ये प्लेट्स वगैरह का जो स्टोरेज एरिया ये भी सारे आपके ब्रांडेड रहने वाले हैं। यहाँ पे आपको एक मिल जाती है पेंट्री, जिसमें कि आपको इस तरीके का साइज मिल जाता है। दोनों तरफ अंदर बाहर माइका मिल जाती है और काफ़ी स्पेसियस आपकी पेंट्री रहने वाली है। और ये आपका वॉश बेसिन एरिया रहेगा। यहाँ पे भी वॉश बेसिन इंस्टॉल होना है, जिसके टैप्स वगैरह का प्रोविजन इस तरफ दिया जाता है। और गाइस ऊपर ये आप देख सकते हो बहुत बड़ा स्पेस दे रखा है, जैसे कि आप बड़े से बड़ा आरओ लगाना चाहते हो वो यहाँ पे आप इंस्टॉल कर सकते हो। शाफ्ट एरिया आपको इस तरफ मिल जाता है, आपका एग्जॉस्ट यहाँ लग जाएगा। चिमनी के वेंटिलेशन उस तरफ बाहर निकल रही है पाइप के थ्रू आपको दिख रही होगी। और इस तरफ भी काफ़ी स्पेस है। अब मैं दिखाना चाहूँगा इसकी चिमनी। तो गाइस यहाँ पे आपको स्मार्ट चिमनी मिलने वाली है, टच चिमनी मिलने वाली है, जो कि आपका यहाँ पे स्टोव आएगा, उसकी जो भी हीट होगी वो एग्जॉस्ट के थ्रू सीधा शाफ्ट में निकल जाएगी। तो कुछ इस तरीके की आपकी किचन रहने वाली है यू शेप की, आपके डाइनिंग एरिया के ठीक सामने। तो आइए अब मैं दिखा देता हूँ इसका कॉमन बाथरूम। तो कॉमन बाथरूम रहेगा हमारा।
इस तरफ रहेगा हमारा कॉमन बाथरूम। अभी थोड़ा सा सामान फैल रखा है, बट आप साइज देख लीजिए। उस साइड में हमारी पोर्ट आ जाएगी, सामने वॉल वॉल हैंगिंग सीट रहेगी। और शावर जो रहेगा हमारा सीलिंग शावर रहेगा, ऊपर में आपको शावर मिल जाएगा। और यहाँ पे सारे डाइवर्टर फिटिंग्स, टैप वगैरह का प्रोविजन रहेगा। इस साइड में ये आपका एलईडी मिरर दिया जाता है, जिसके नीचे यहाँ पे हम आपको वॉश बेसिन लगा के देंगे। और पूरे वॉशरूम के अंदर आपको वॉल टू वॉल आपको टाइल्स का प्रोविजन मिल जाता है, जो कि क्रीमी वाइट फिनिश में टाइल्स रहने वाली है। तो ये आपका कॉमन वॉशरूम रहेगा। आइए अब चलते हैं आपके फर्स्ट बेडरूम की तरफ। तो दोस्तों ये रहेगा हमारा फर्स्ट बेडरूम, जो कि मास्टर रहने वाला है with balcony with washroom attach. सबसे पहले आप साइज देखिए, 12 बाई 12 का ये आपका बेडरूम रहने वाला है, जो कि फर्स्ट बेडरूम है। और इतने ब्यूटीफुल लग्जीरियस इंटीरियर के साथ ये लेकर आया हूँ। आप देख सकते हो वीडियो में कितना प्यारा लग रहा है। कुल्टिंग का जो डिजाइन दे रखा है, कुल्टिंग है, कॉपर ग्लास का यूज है और डब्ल्यू पी सी शीट का भी यहाँ पे यूज कर रखा है हमने। चार्जिंग पॉइंट का प्रोविजन है दोनों तरफ। गाइस बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ यहाँ पे पूरा हमने काम कर रखा है। स्प्लिट एसी की फिटिंग दे रखी है गाइस, और यहाँ पे वॉलपेपर का भी प्रोविजन दिया जाता है। साथ ही साथ आपको अलमारी का भी जो अलमीरा का प्रोविजन है, बहुत अच्छी स्पेशियस अलमीरा का ऑप्शन दे रखा है। दोनों तरफ आपको माइका मिल जाती है। स्लाइडर डोल का यहाँ पे यूज किया गया है। हाई ग्लोसी माइका यूज कर रखी है, जो कि रूम की थीम को मैच करता है। साथ ही साथ यहाँ पे ड्रेसिंग एरिया दे रखा है और ये भी यहाँ पे इसमें कैबिनेट्स दे रखे हैं, आप अपने अकॉर्डिंग इसको यूज कर सकते हो। नीचे डोर्स का प्रोविजन मिल जाता है और एक डोर आपको इसके नीचे मिल जाता है। तो आइए अब दिखाता हूँ मैं आपको इस रूम का एलईडी पैनल, जो कि वो भी स्पेशियस रहेगा। ये देखिए गाइस, पूरे फ्लैट के अंदर आपको अलमीरा का और एलईडी पैनल का काम जो है वो बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। पूरा ग्रीन बोर्ड में हमने इसमें काम कर रखा है, दीमक प्रूफ रहने वाला है। आप साइज देखिए, बहुत अच्छा साइज इसमें आपको मिलने वाला है। पूरी वॉल टू वॉल तक हमने यहाँ पे एलईडी पैनल का प्लेसमेंट कर रखा है। यहाँ पे भी आप सिक्सटी टू सेवेंटी इंच की एलईडी लगा सकते हो। तो आइए अब चलते हैं इसके वॉशरूम की तरफ। तो गाइज ये रहेगा हमारा फर्स्ट बेडरूम का अटैच वॉशरूम, जो कि बहुत अच्छा स्पेसियस देखने को मिलता है। ये रहेगा हमारा शावर एरिया, जिसमें कि डाइवर्टर फिटिंग अभी लगना बाकी है। हमारा सीलिंग शावर रहेगा ऊपर की तरफ, और जो हमारा पोर्ट एरिया रहेगा गाइस वो रहेगा इस तरफ। यहाँ पे वॉल माउंटेड सीट लगा के हम आपको देंगे। सिस्टम का प्रोविजन इधर रहेगा। और अगर आपको इस फ्लैट में गीजर लगाना है तो हम गीजर भी यहाँ पे लगा के देंगे, जिसका कि पॉइंट ऑलरेडी बना चुके हैं। पूरी वॉल टू वॉल सीलिंग तक टाइल्स रहने वाली हैं। और इधर ये आपका एलईडी मिरर रहेगा एंड ऊपर ये आपको छोटा सा एक शैंडलियर दिया जाता है आपकी वॉशरूम की गेटअप को बढ़ाने के लिए। वेंटिलेटेड रहेगा गाइस, क्योंकि बालकनी से अटैच है हमारा वॉशरूम। तो ये रहेगी हमारी बालकनी। आप देखिए बहुत अच्छी लग्जीरियस ये आपकी बालकनी भी रहने वाली है, स्पेशियस बालकनी है। आराम से आपको मॉर्निंग में इवनिंग में बैठ सकते हो अपना चेयर वगैरह डाल के। प्लांटिंग का भी प्रोविजन आप यहाँ कर सकते हो और बहुत वाइड गली आपको यहाँ पे मिलने वाली है। Gated society है गाइस, देख सकते हो आप, साफ सुथरी गली मिलने वाली है इसमें आपको। और स्टेनलेस स्टील का यहाँ पे रेलिंग का प्रोविजन कर रखा है, टफन ग्लास वाली आपको रेलिंग मिल जाती है।
आपकी जो बालकनी है गाइस बहुत अच्छी बालकनी रहने वाली है। आप मॉर्निंग में इवनिंग में यहाँ पे आराम से बैठ सकते हो, तो बहुत अच्छी यहाँ पे आपको बालकनी मिलने वाली है। आइए अब चलते हैं अपने सेकंड बेडरूम में। तो गाइज ये रहेगा हमारा सेकंड बेडरूम, जो कि ये भी बालकनी से अटैच रहेगा। 12 बाई 14 का ये बेडरूम रहने वाला है, फुली स्पेसियस है ये भी। दोनों तरफ बेड के साइज आपको बहुत अच्छा स्पेस देखने को मिलेगा। बैक वॉल पे आपको मोल्डिंग का यूज कर रखा है हमने, येलो कलर का पेंट कर रखा है। बेड मिल जाता है आपको कुल्टिंग डिजाइन, जिसके साथ ये प्यारे प्यारे आपको पिलो मिल जाते हैं। और वेंटिलेटेड बेडरूम रहने वाला है, बालकनी से अटैच, जैसे मैंने आपको दिखाई थी। विंडो एसी का प्रोविजन है गाइस, यहाँ पे आप विंडो एसी लगा सकते हो। और ये रहेगा आपका एलईडी पैनल, तो बहुत अच्छे स्पेस के साथ ये एलईडी पैनल है। माइका की जो यूसेज है बहुत अच्छी माइका इसमें यूज़ कर रखी है, साथ ही साथ कॉपर पट्टी का भी इसमें यहाँ पे यूज़ करने को मिल, देखने को मिलेगा। और ये रहेगी इस बेडरूम की अलमीरा, तो ये भी स्लाइडर रहेगी गाइस, स्पेशियस रहेगी आपकी अलमीरा, स्लाइडर है, माइका जो दे रखी है सेम एलईडी पैनल से मैच है। और ड्रेसिंग एरिया मिल जाता है यहाँ पे आपको। तो आइए अब चलते हैं इसके थर्ड बेडरूम के अंदर। जो थर्ड बेडरूम रहेगा गाइस वो भी हमारा मास्टर रहने वाला है, क्योंकि उसके साथ भी आपको अटैच वॉशरूम मिलने वाला है, बालकनी मिलने वाली है। आइए ये रहेगा हमारा थर्ड बेडरूम, जिसके साथ आपको अटैच वॉशरूम मिल जाता है, बालकनी अटैच मिल जाती है। आइए कुल्टिंग का प्रोविजन सारा दे रखा है, wall to wall copper glass का यूज है बोथ साइड, और चार्जिंग पॉइंट का भी प्रोविजन दे रखा है गाइस, दोनों साइड में चार्जिंग पॉइंट का है। कुल्टिंग का जो कलर फैब्रिक जो कपड़ा यूज कर रखा है बहुत अच्छा यहाँ पे यूज कर रखा है। पिलोज वगैरह बेडशीट बहुत प्यारी इसमें मिल जाती है आपको, पूरी अच्छी यहाँ पे पूरा अच्छे से डिजाइन कर रखा है। एलईडी पैनल मिल जाता है आपको यहाँ पे स्पेशियस वाइट माइका के साथ यहाँ पे आपको एलईडी पैनल मिल जाता है, जिसमें कि ऊपर नीचे दोनों तरफ ड्रॉर का प्रोविजन है। और अगर मैं बात करूँ इसकी अलमीरा की, तो सामने आपको अलमीरा का स्पेस मिल जाता है और साथ ही साथ आपको ड्रेसिंग एरिया भी इसमें मिल जाता है। तो आइए देख लेते हैं इसका वॉशरूम अटैच जो है, फुल्ली स्पेशियस रहेगा ये भी एलईडी, एलईडी मिरर के साथ, शैंडलियर के साथ। और जो गाइस सैनिटरी का प्रोविजन है वो भी इसमें लगना बाकी है। साइज बहुत अच्छा रहने वाला है, वॉल टू वॉल पूरी टाइल्स रहने वाली है। तो ये हमारा रहेगा अटैच वॉशरूम। आइए देखते हैं इसकी बालकनी। तो ये रहेगी हमारी थर्ड बेडरूम की बालकनी, ये भी हमारी स्पेशियस बालकनी रहने वाली है, देख सकते हो आप। यहाँ पे भी आप आराम से अपना वॉशिंग एरिया बना सकते हो, बैठ सकते हो चेयर लगा डाल के। स्टेनलेस स्टील की यहाँ पे आपको रेलिंग मिल जाती है। और जो पीछे आपकी गली रहने वाली है 15 फीट की वाइड गली रहने वाली है, जो कि बहुत स्पेशियस मानी जाती है। आइए अब चलते हैं इसके फोर्थ बेडरूम में। तो ये रहेगा हमारा फोर्थ बेडरूम, जिसके साथ यहाँ पे भी आपको अटैच वॉशरूम मिल जाता है। सेम एलईडी पैनल और अलमीरा का वर्क प्रॉपर बहुत अच्छे से मिलता है। बेड मिल जाता है आपको कुल्टिंग डिजाइन के साथ। और यहाँ पे देख सकते हो आप कितनी अच्छी यहाँ पे हमने वुडन मोल्डिंग बना के ये हमने वॉल को यूज़ किया गया है। जो पेंट किया गया है आइवरी कलर का पेंट किया गया है लाइट कलर में। सामने आपको अलमीरा मिल जाती है उस तरफ। अलमीरा के ऊपर यहाँ पे हमने ग्लास पेस्ट कर रखी है, आप इसको अपना रेडी होने के लिए अपना देख सकते हो ठीक सामने। और यहाँ पे आपको मिल जाती है स्प्लिट एसी की फिटिंग।
सीधा आपका बालकनी में बाहर आउटडोर लग जाएगा और आपको जो इंडोर लग जाएगा ईजिली यहाँ पे लग जाएगा। एलईडी पैनल जो रहेगा हमारा गाइस इस तरफ रहेगा। तो 40 टू 50 इंचीज के लिए गाइस इनफ है स्पेस, बहुत अच्छा स्पेस मिल जाता है। और ब्राउन और वाइट की शेड दे रखी है जो कि बहुत अच्छी थीम है। नीचे दो ड्रोर्स मिल जाती है, इसमें हैंडल्स जो है काफ़ी अच्छे हैंडल रहने वाले हैं। स्विच वायरिंग जो मैंने बताई थी सारी एंकर की रहने वाली है। सीलिंग एक बार आप देख लिए, बहुत अच्छी इसमें आपको सीलिंग मिल जाती है, जिसके साथ कंपनी का फैन आपको मिलता है विद वन ईयर वारंटी। आइए अब देखते हैं इसका अटैच वॉशरूम। तो ये हमारे अटैच वॉशरूम का साइज़ रहेगा, जिसके अंदर आपको वॉल टू वॉल सीलिंग तक टाइल्स मिल जाती हैं और सिस्टम वॉल हैंगिंग सीट रहेगी सारी जो रहेगा। और ये इधर आपको इस साइड में एलईडी मिरर मिल जाता है, वॉश बेसिन का एरिया इसके नीचे आ जाएगा। तो ये हमारा साइज़ है फोर्थ बेडरूम फोर्थ बेडरूम के अटैच वॉशरूम का। तो आइए अब चलते हैं इसके लिविंग रूम की तरफ। तो गाइस कुछ इस तरीके का हमारा ये 4 bhk का Fully Furnished flat है, जिसके अंदर आपको चार बेडरूम, चारों के साथ बालकनी और चारों के साथ अटैच वॉशरूम मिल जाते हैं। तो बहुत अच्छे स्पेस के साथ ये डेढ़ सौ गज मैंने आपको फ्लैट दिखाया, जो कि इंडिपेंडेंट फ्लैट है, टू साइड ओपन है, Gated society है। अगर मेट्रो स्टेशन से कनेक्टिविटी की बात करूं तो हार्डली दो से तीन मिनट में आप वॉकिंग डिस्टेंस पे आप मेट्रो स्टेशन को टच करते हैं। गली में से ही आपको मेट्रो लाइन दिख जाती है। बहुत अच्छी लोकेशन रहने वाली है RamaPark की और Maximum Loan के साथ ये प्रॉपर्टी रहने वाली है गाइस। फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है पक्की रजिस्ट्री के साथ। अगर आपको ये फ्लैट पसंद आया है तो जल्द से जल्द इस फ्लैट की विजिट करिए। सेवन डेज हमारा ऑफिस ओपन है और इस फ्लैट को अपना बनाने के लिए जल्द से जल्द आइए। न्यू ईयर ऑफर पे हमने ये फ्लैट निकाला है और बहुत अच्छे सरप्राइज गिफ्ट हैं और स्पेशल डिस्काउंट निकाला है इस फ्लैट के अंदर। तो ज़्यादा देर ना करिए, इस न्यू ईयर पे अपने इस 4 bhk flat के अंदर शिफ्ट होइए। मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो पे and thanks for watching my video.